तो दोस्तों आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग ये बात करने वाले हैं कि स्नैपचैट की एप्लीकेशन में अपना अकाउंट कैसे बनाया जाता है, मैं आपको यहाँ पर ये बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन में जो स्नैपचैट की एप्लीकेशन है इसको आप प्ले स्टोर में जा करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एंड डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। एंड जब आप इस एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे में दो ऑप्शंस दिए गए हैं, पहला है लॉगिन का, सेकंड है साइन अप का। चूँकि आप यहाँ पर आपका जो भी आईडी है वो आपने यहाँ पर अपना आईडी नहीं बनाया है, आप
और आप यहाँ पर एक न्यू आईडी क्रिएट कर रहे हैं, तो इसलिए आप यहाँ पर सिंपली साइन अप का ये जो ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में आपका जो भी नेम का फर्स्ट नेम है वो आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए, आपके नेम का फर्स्ट लेटर नेम। एंड इसके नीचे में लास्ट नेम जो भी आपका होता है उसको आप एंटर कर दीजिए। एंड इसके बाद आप यहाँ पर सबसे नीचे में दिया हुआ है जो साइन अप एंड एक्सेप्ट का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर दीजिए,
कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा, जिसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल रहे होंगे। सो आप यहाँ पर सिंपली सबसे पहले तो आप आपका जो भी ईयर है उसको आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। एंड इसके बाद जो भी आपका मंथ है वो मंथ आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। एंड इसके बाद जो भी डेट है वो आप यहाँ पर इसको स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर ऊपर से नीचे की तरफ करते हुए इन सभी चीज़ों को आप अपने हिसाब से भर दीजिए। जिसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर
ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा,
अब इसके बाद आप यहाँ पर सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी यूज़र नेम है
वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा।
सो अब आपको यहाँ पर करना ये है कि यहाँ पर ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन है सबसे नीचे में दिया हुआ, आप सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद अब आपको यहाँ पर एक पासवर्ड यहाँ पर बनाना पड़ेगा। सो आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी पासवर्ड बना सकते हैं। सो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से एक पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। एंड पासवर्ड एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पर करना ये है कि यहाँ पर जो कंटिन्यू का ऑप्शन है आप सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद अब आपको यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। सो आप सिंपली आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर आप एंटर कर दीजिए। एंड मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पर ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन है आपको सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। एंड इसके बाद
आपने यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर अभी एंटर किया है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा।
जिसको इस स्नैपचैट की एप्लीकेशन के द्वारा ऑटोमेटिकली इस ओटीपी को वेरीफाई कर लिया जाएगा। एंड अगर आपके केस में अगर इस ओटीपी को ऑटोमेटिकली वेरीफाई नहीं किया जाता है तो इसे आप सिंपली मैनुअली जो भी ओटीपी है उस ओटीपी को मैसेज में जाकर देख करके उसको टाइप करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद अब आप यहाँ पर सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद अब आपका ये जो एप्लीकेशन है ये कुछ सेकेंड में आपके सामने में ओपन हो जाएगा। सो अब आपको यहाँ पर किसी पर्सन को अपने हिसाब से ऐड करना पड़ेगा। सो आप यहाँ पर कुछ फ्रेंड्स को अपने हिसाब से ऐड कर दीजिए जो कि ज़रूरी है। सो आप सिंपली अपने हिसाब से जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है जिसको भी आप, आपको अच्छा लग रहा है आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। एंड इसके बाद अब आप यहाँ पर ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन है सिंपली अब इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए।
और इसके बाद एक लास्ट काम आपको करना है, वो लास्ट काम ये है कि आपको यहाँ पर आपसे जितने भी परमिशंस मांगे जाते हैं उन सभी परमिशन को आप वाइल यूजिंग द ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जितने भी परमिशन आपसे मांगे जा रहे हैं उन सभी परमिशन को आप सिंपली अलाउ कर दीजिए। और ऐसा करने के तुरंत बाद आपका ये जो एप्लीकेशन है इसमें आपका अकाउंट बन जाएगा। अब आप इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। जैसा कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ये एप्लीकेशन अब ओपन हो चुका है।
और इसके बाद अब आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मैप का ऑप्शन है, आप यहाँ पर मैप के जरिए भी किसी को सर्च वगैरह कर सकते हैं। एंड इसके बाद ये जो चैट का ऑप्शन है इसके बगल में दिया हुआ, इस चैट वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पर किसी से भी चैट वगैरह करेंगे तो उसकी चैट हिस्ट्री आपको यहाँ पर दिखाई देगी। एंड इसी के जस्ट बगल में एक ऑप्शन दिया गया है कैमरा का, इस कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी फ़ोटो वगैरह क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं, अपने स्टोरी में ऐड कर सकते हैं। या फिर इसके बगल में आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन दिया गया हुआ है स्टोरीज़ का। सो इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर जो भी लोग लोगों ने यहाँ पर स्टोरी वगैरह ऐड की है उनकी स्टोरीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड इसके बाद इसके बगल में एक ऑप्शन है डिस्कवरी। सो इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन में कुछ डिस्कवरी में जो भी स्टोरीज वगैरह उसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो कुछ इस तरह से आप इस ये जो एप्लीकेशन है स्नैपचैट, इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों Aaj ke es video में इतना ही, मिलता है आपसे किसी दूसरे वीडियोस में।